हेलो, सभी वच्चों को गुड मॉर्निंग, अभी हम आपके सामें लाएं section 54D की deduction, मैं फिर से पता देता हूं आपको, अगर आपने section 54 की deduction नहीं की होई, तो ये section 54D वाली deduction आपको समझने में परिशानी होगी, तो सबसे पहले आपने section 54 की deduction बड़े दियान से देखनी है, फिर ये उसके बाद वीडियो आपने देखनी है, section 54D का करता है, अगर आप कोई भी लैने बिल्डिंग बेचते हो, जो यूज हो रही थी, इंडस्ट्रियल अंडर्टेकिंग के लिए, और 24 मन्थ और मॉर यूज हो रही थी, कोई भी लैने बिल्डिंग जो इंडस्रियल अंड इंडस्रियल अंडर्टेकिंग के काम आएगी, तो आपको section 54D की deduction मिलेगी, sir, फिर business तो कोई भी कर सकता है, मैंने का हा, तो ये deduction सब के लिए, any assessi, इस से पहले जो deductions थी, वो deduction थी, घर, residential house बेचकर, residential house खरीदा, मैंने का, residential house तो individual और H.O.F. रख सकता है, फिर हमने बात करी agriculture land बेच कर, agriculture land खरीदने की, फिर मैंने का, agriculture land तो individual और H.O.F. रखता है, लेकिन भाया, industrial undertaking तो कोई भी अससी कर सकता है, तो इसलिए government ने भी का, कि अगर आप कोई भी अससी हो, तो हम deduction भी कोई भी अससी को दे देंगे, मतलम, soul trader, अगर land building बेचता है, तो भी deduction मिलेगी, H.O. हो रही है, खृदना क्या है, land and building और उससो land and building अभी क्या करोगे, industrial undertaking के लिए यूज़ करोगे, फिर वही पुरानी बाते हैं, यह जो नई land and building आपने purchase करनी है, यह कितने दियों तक purchase कर सकते हो, सर तीन साल तक, किसके तीन साल तक, date of sale के, date of sale के तीन साल तक आप पहले आप इसको purchase कर सकते हो, तो फिर वही बात, अगर मैं income tax की deduction चाता हूँ, और मैं कह दूँ कि मैं तो तीन साल में purchase कर लो, तो क्या government मेरी बात मानेगी, नहीं मानेगी, तो government क्या कहेगी, कि अगर आप purchase नहीं करना चाते है, तो कोई बात नहीं, capital gain account scheme में पैसा जमा करा दो, और बा फिर वही बात, सर हमने capital gain account scheme में पैसा जमा तो करा दिया, लेकिन use नहीं किया, या use तो कर लिया, लेकिन according to use scheme यूज नहीं किया, तो section 54 डिक्टो लग जाएगा, तो आपको section 54 वाली बातें सारी याद हो नहीं चाहिए, फिर अगली बात, नई land and building, हम कितने साल तक नहीं बे नहीं सकते है, सारा गर हम बेच दें, तो मैंने कोई बात दें, जो आपको section 54 D की deduction मिल चुकी है, वो deduction आपकी क्या हो जाएगी, टेक्सेबल हो जाएगी, उस साल टेक्सेबल हो जाएगी, जिस साल आप नई industrial undertaking वाली land and building बेच दोगे, और जो नई industrial undertaking वाली land and building बेच दोगे, तो आपको 54 याद है, तो 54 D भी आपको याद हो गया होगा, बस बदलना क्या है, land and building for industrial undertaking बेच कर land and building for industrial undertaking परशेज करनी है, और कोई भी SSE परशेज कर सकता है, अब इसको और डिटेल में समझा जाए, तो ये section चलेगा जी, 2 प्लस 3, 3, प्लस 3, हाँ सर हमें याद आ गया, बिल्कुल सही बात है सर, ये 3 years, ये 3 years, ये 2 years, तो ये deduction भी आपको 8 years तक ध्यान रखनी है, पुरानी, ये मेरी date of sale, पुरानी industry undertaking कितनी पुरानी उची है, कम से कम 24 मेने, 24 मेने का मतलब 2 साल, नई कितने दिन में परशेज कर सकते हो, सर जो नई आपने परचेज कर लिया, वो कितने दिनों में नहीं बेच सकते, सर जो नई हमने परचेज कर लिया, वो 3 years तक नहीं बेच सकते, बाकी सब चीज अगोडिन तो section 54 ही रहेंगी, बस ये 2-3 चीज़े बदली है, क्या बेचा है, क्या खरीदा है, कौन बेच कर कौन ख गया होगा, ओकी बेटा, थैंक्स अलोट